हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों से मैं जीके जीएस का टेस्ट लूंगा, स्पेशल UP B.Ed entrance exam 2023 के लिए। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो टोटल आपके क्वेश्चंस होंगे वो होंगे 30। अगर आप लोग 30 में से 12 प्रश्न सही कर लेते हैं तो आपकी जीके जीएस की तैयारी अच्छी है। पिछली क्लासेस को नहीं देखें तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको सारी की सारी क्लासेस एक साथ मिल जाएंगी। Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें आपको जो है फ्री पीडीएफ मिल जाएंगी। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। 9 बजे आपकी सामान्य ज्ञान की क्लास होती है एंड 1:30 बजे हिंदी की क्लास होती है। शाम 6:30 बजे सब्जेक्ट एबिलिटी एंड रीजनिंग की क्लासेस होती हैं। ये B.Ed entrance exam का कंप्लीट सिलेबस नोट्स है। सरकारी सीट लेना है तो इस क्रैश कोर्स को ज़रूर से ज़रूर परचेज करिएगा। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। इसमें आपको सभी सब्जेक्ट के 5000 से ज़्यादा topic wise objective question 10 year के प्रीवियस पेपर्स देखने को मिल जाएंगे। लगभग 500 पेज की ये निचोड़ नोट्स है। इसका जो प्राइस है बहुत ही कम रखा गया है, एक सौ उनचास रुपये रखा गया है। तो परचेज कर लें, बहुत ही हेल्पफुल है हमारा ये क्रैश कोर्स। ठीक है, चलिए सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि निम्नलिखित में से जो है जीडीपी अपस्फीति कारक कहलाता है कौन? बताएं सब लोग। गुड मॉर्निंग सभी को। वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे सभी लोग। आप सभी लोगों को पता है कि 10 फरवरी से इसका फॉर्म स्टार्ट है और 23 अप्रैल को इसका जो है एग्ज़ाम है। तो आप लोग अपनी तैयारी अभी से शुरू कर दें। तो बताएं कौन जीडीपी अपस्फीति कारक कहलाता है? तो इसमें अवस्फीतिक से वास्तविक जीडीपी का अनुपात यही जो है कहलाता है अपस्फीति कारक। ठीक है, ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न पूछा था कि कौन जीडीपी अपस्फीति कारक कहलाता है, तो अवास्तविक से वास्तविक जीडीपी का अनुपात कहलाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, कौन सी संस्था नज़र रखती है कि बैंक वास्तव में नगद शेष बनाए हुए हैं? बताएं उस संस्था का नाम बताएं जो नज़र रखती है कि बैंक वास्तव में नगद शेष बनाए हुए हैं, तो वो संस्था है भारतीय रिजर्व बैंक। ठीक है, बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को 2023 में यूपी से बीएड करना है या किसी भी स्टेट से बीएड करना है, सरकारी कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। जो भी B.Ed entrance exam की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस देश के पास लिखित संविधान नहीं है? बताएं सभी लोग, किस देश के पास लिखित संविधान इसमें नहीं है? अलिखित संविधान इसमें यूनाइटेड किंगडम का है। ठीक है, तो ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए चलिए अगले प्रश्न का जवाब देंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। भारतीय संसदीय प्रणाली में खाते पर वोट की वैधता कितने महीनों तक के लिए होती है? चुनाव के वर्ष को छोड़कर यहाँ पे पूछा गया है, कितने महीनों के लिए होती है बताएं। 4 का राइट आंसर क्या होगा? 2 महीने या 6 महीने या 3 महीने या 9 महीने?
तो वैधता होती है दो महीने की, ठीक है। फोर का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तक्षशिला विश्वविद्यालय किन दो नदियों के बीच स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। जब भी आप लोग मेरी वीडियो देखा करें तो आप लोग अपने पास पेन कॉपी ज़रूर से ज़रूर रखा करें। तक्षशिला विश्वविद्यालय किन दो नदियों के बीच स्थित है? ये सिंधु और झेलम नदी के बीच स्थित है, ठीक है। फाइव का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न को चलते हैं। ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन है? देखिए वेदों में सबसे प्राचीन वेद आपका ऋग्वेद है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो बताएं ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन है? इंद्र, अग्नि, पशुपति, विष्णु। तो ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता है इंद्र, ठीक है। सिक्स का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेद से ही आपसे प्रश्न मैं पूछ रहा हूं कि कौन सा वेद गद्य एवं पद्य दोनों में लिखा गया है। कमेंट बॉक्स में छाप देंगे सब लोग। चलिए अगले प्रश्न का जवाब दें सभी लोग कि भारत में बंजर भूमि का सबसे बड़ा हिस्सा किस राज्य का है? राज्य का नाम देखिए फिर बताएं, बंजर भूमि का हिस्सा सबसे बड़ा किस राज्य का है? तो सबसे ज़्यादा पेड़ पौधे कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में, तो यही आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नहीं नहीं, राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। बंजर पूछा जाएगा यहाँ पे, तो राजस्थान आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सेवन का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? एट का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कुछ भी डाउट्स हैं कमेंट बॉक्स में डाउट अपना क्लियर कर सकते हैं। फ्री पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको जो है मिलती रहेंगी पीडीएफ। तो अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंची चोटी जो है आपकी है वो है माउंट थुइलर, ठीक है। एट का आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, एक कोशिकीय जीव कैसे प्रजनन करता है? बताएं सब लोग, एक कोशिकीय जीव कैसे प्रजनन करता है? कोशिका विभाजन या कोशिका प्रजनन या कोशिका संश्लेषण या विखंडन। तो एक कोशिकीय जीव कैसे प्रजनन करता है? कोशिका विभाजन द्वारा, ठीक है। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए डीएनए का फुल फॉर्म बताएं सब लोग, डीएनए का फुल फॉर्म बताएं सब लोग। और तीस में से जितने भी प्रश्न आपके सही हों लास्ट में कमेंट बॉक्स में अपना नाम और स्कोर ज़रूर बताइएगा आप लोग। डीएनए, डीएनए का डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक अम्ल हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से हार्मोन स्त्री में पाए जाते हैं? बताएं। फीमेल में कौन सा हार्मोन पाया जाता है, इसमें बताना है आपको। इलेवन का जवाब देने का प्रयास करेंगे।
तो एस्ट्रोजन पाया जाता है और प्रोजेस्टेरन पाया जाता है, ठीक है। तो 11 का आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगले प्रश्न का जवाब दें सब लोग। निम्नलिखित में से किस खेल में खिलाड़ियों के पास पास्कल के नियम का ज्ञान होना आवश्यक है? निम्नलिखित में से किस खेल में खिलाड़ियों के पास पास्कल के नियम का ज्ञान होना आवश्यक है? तो पास्कल के नियम का ज्ञान होना आवश्यक है किस खेल में? स्कूबा डाइविंग में, ठीक है। 12 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर से ज़रूर आएंगे, ठीक है। चलिए इस प्रश्न का जवाब दें। एक सामान्य मनुष्य के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? सेंटीमीटर में आपको बताना है। कतई जहर वाला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, नोट जरूर कर लीजिएगा, कई बार एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा चुका है। एक सामान्य मनुष्य के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? 25 सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। 13 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए I S D N का असंक्षिप्त रूप क्या है बताएं सब लोग। एक और ऑप्शन है यहाँ पे, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। I S D N का फुल फॉर्म क्या है? इंग्लिश में यहाँ पे लिखे जा रहा हूँ, आई हो गया, एस हो गया, डी हो गया, यहाँ पे डी हो गया, एक मिनट में पूरा ही कट कर दे रहा हूँ। आई हो गया आपका, एस हो गया, डी हो गया, एन, इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। तो इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क इसका जो है फुल फॉर्म हो जाएगा, असंक्षिप्त रूप हो जाएगा, ठीक है। 14 का जितने भी लोग सी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए निम्नलिखित में से किसे आजीर्ण के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है? बताएं सब लोग। निम्नलिखित में से किसे आजीर्ण के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है? तो वो है एटासीड, ठीक है। 15 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे चादर के आकार में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, बताएं सब लोग। निम्नलिखित में से किसे चादर के आकार में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है? तो इसमें सोना को किया जा सकता है, चांदी को किया जा सकता है, एल्युमिनियम को किया जा सकता है, पोटेशियम को चादर के आकार में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। 16 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेंगे ताकि कोई भी B.Ed entrance exam की अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिल सके। मिनी माता रोग एक तंत्रिका विकार है जो डॉट डॉट से ग्रसित मछली के सेवन से होता है। किससे ग्रसित मछली के सेवन से होता है ये आपको बताना है। इंपॉर्टेंट लिख लीजिएगा। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। 17 का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो देखिए पारा से ग्रसित मछली के सेवन से होता है मिनी माता रोग, ठीक है, पारा से। चलिए 17 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देश के सभी राज्यों में महिला पुलिस स्वयंसेवी योजना के कार्यान्वयन के अंतर्गत प्रायोगिक तौर पर सर्वप्रथम किस राज्य में शुरू की गई थी? दिल्ली, हरियाणा, गुजरात या राजस्थान? 18 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। होप करता हूं कि आज आपका स्कोर 30 में से कम से कम 15 क्वेश्चंस करेक्ट हों। तो वो राज्य है हरियाणा, ठीक है। 18 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। सेंटीग्रेड माप का आविष्कार कौन है? बताएं, सेंटीग्रेड माप का आविष्कार कौन है? Anders Celsius, Daniel Gabriel Fahrenheit, William Thomson, Wright brothers. 19 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो सेंटीग्रेड माप का आविष्कार कौन है? एंडर सेल्सियस है। 19 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित का मिलान करना है आपको। कौन सी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? कतई जहर वाला प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। देखिए ट्रॉफी कब से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। देखिए ईरानी का संबंध हो जाएगा भाई किससे? क्रिकेट से हो जाएगा। संतोष का फुटबॉल से हो जाएगा। अजलान शाह का संबंध हो जाएगा हॉकी से। 20 का आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, तमिलनाडु में जल्लीकट्टू किस त्यौहार का एक हिस्सा है? तमिलनाडु में जल्लीकट्टू किस त्यौहार का एक हिस्सा है? कतई जहर वाला प्रश्न है, पोंगल का है, ठीक है। पोंगल त्यौहार का एक हिस्सा है जल्लीकट्टू। 21 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओणम किस राज्य का है? ओणम किस राज्य का है? कमेंट बॉक्स में छाप देंगे सब लोग। चलिए, निम्नलिखित में से कौन वर्ष 2016 के major Dhyanchand life time achievement award का प्राप्तकर्ता नहीं है? इसमें बताएं, इसमें कौन नहीं है? तो इसमें साथ ही गीता थी, सिल्वानस डंग डंग थी, राजेंद्र प्रसाद सेलके थे, अमित कुमार नहीं थे इसमें, ठीक है। तो 22 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए 2016 का द हिंदू पुरस्कार जीतने वाली किताब Jinnah often came to our house के लेखक कौन है? बताएं इसके लेखक कौन है? इसके लेखक बताना है आपको कौन है। तो इसके लेखक थे किरण दोषी, ठीक है। 23 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। किस देश के साथ भारत ने 5 वर्षों तक के लिए पेट्रोलियम की आपूर्ति के समझौते को नवीनीकृत करने के लिए हस्ताक्षर किए हैं? किस देश के साथ भारत ने किए हैं? 2022 तक किया गया था इसमें हस्ताक्षर, नेपाल के साथ किया गया था, ठीक है। 24 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा पड़ोसी देश स्थल सीमा से घिरा हुआ नहीं है? निम्नलिखित में से भारत का कौन सा पड़ोसी देश स्थल सीमा से घिरा हुआ देश नहीं है?
तो इसमें म्यांमार आपका नहीं है, बाकी नेपाल, भूटान, अफगानिस्तान है, म्यांमार आपका नहीं है, ठीक है। 25 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संदेश सेवा किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? संदेश सेवा किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक या द्वितीयक या तृतीयक दोनों में बताएं। संदेश सेवा किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? तो संदेश सेवा तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत आती है, ठीक है। 26 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रत्यक्ष कर नहीं है? इसमें बताना है कौन सा एक प्रत्यक्ष कर नहीं है। 27 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कौन सा एक एक प्रत्यक्ष कर नहीं है? सभी लोगों को गुड मॉर्निंग भाई, सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे सभी लोग। तो इसमें सभी प्रत्यक्ष कर हैं, ठीक है, कोई प्रत्यक्ष कर नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं आपका सही हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्वाभाविक रूप से न्यायपूर्ण है? निम्नलिखित में से कौन सा स्वाभाविक रूप से न्यायपूर्ण है? 28 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे। कौन सा स्वाभाविक रूप से न्यायपूर्ण है इसमें? वो है मौलिक अधिकार। 28 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, निम्नलिखित संशोधनों में से किसे भारत का लघु संविधान भी कहा जाता है? कतई जहर वाला प्रश्न है, डबल स्टार लगा के नोट करिएगा। लघु संविधान भी कहा जाता है भारत का किसे, बताएं कौन से संविधान संशोधन को? बयालीसवें, चौहत्तरवें या चौवालीसवें या सातवां? 29 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, स्टार लगा के नोट करिएगा। सबसे जबरदस्त प्रश्न ये था आज की क्लास का। तो भारत का लघु संविधान भी कहा जाता है किन संशोधन को? ये कहा जाता है बयालीसवें संशोधन को, ठीक है। 29 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित का मिलान करें, कौन सा मंदिर किस राज्य में है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास थी आज की ये, ठीक है। कम से कम 5 से 6 प्रश्न ऐसे थे जो क्वेश्चंस बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जो जो क्वेश्चन में स्टार लगाया हूँ उन क्वेश्चन को आप लोग नोट जरूर से जरूर कर लीजिएगा। बताएं, इसमें बृहदेश्वर मंदिर हो गया, दिलवाड़ा मंदिर हो गया, लिंगराज मंदिर हो गया, हम्पी, तो हम्पी वाला तो भाई कर्नाटक में है, लिंगराज मंदिर आप लोग बताएं, दिलवाड़ा आपका राजस्थान में हो जाएगा, ठीक है, लिंगराज उड़ीसा हो जाएगा, बृहदेश्वर आपका तमिलनाडु हो जाएगा, ठीक है। तो 30 का आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए पहला का बी, पहला का बी सही है, ठीक है, दिलवाड़ा यानी कि दूसरा का डी सही है, तीसरा का ए सही है, चौथा का सी आपका सही है, ठीक है। तो ये था मिलान इसका सही। सो फ्रेंड्स, ये थे आपके जीके जीएस के टॉप 30 क्वेश्चंस। इन 30 क्वेश्चंस में से जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हुए हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर जरूर देगा। और ऐसे ही डेली वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। कुछ भी डाउट्स वगैरह हो तो कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं और crash course जरूर से जरूर परचेज कर लीजिए, बहुत ही हेल्पफुल है। फॉर्म जब स्टार्ट हो जाएगा तो इसका प्राइस बढ़ा दिया जाएगा, ठीक है, 200 से ज़्यादा कर दिया जाएगा। अभी एक सौ उनचास बहुत ही कम प्राइस रखा गया है, पूरा मटेरियल आपको मिल रहा है। ओके, तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you so much.